Hello friends, welcome back to my channel. ये जो वीडियो मैं बनाने जा रही हूँ ये इस टॉपिक पे है कि आखिर ट्विन फ्लेम्स की जो है क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। आपका ये जो ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, जो आपका जन्म हुआ है यहाँ पे, वो आखिर क्यों हुआ है। एक्चुअली आप स्टार सीड्स हैं। स्टार सीड्स क्या होता है? स्टार सीड्स वो होते हैं जो इस अर्थ के प्राणी नहीं होते हैं। <laughs> मीन्स आप एलियन की तरह हैं। सॉरी फ्रेंड्स, मैं आपको समझाती हूँ कि वाई I am like आपको एलियन क्यों बोल रही हूँ मैं। Because जब, क्योंकि ये एक बुरा वक्त आना ही था कल युग का टाइम धरती पे, तो जो भगवान हैं उन्होंने अपने जो दूसरे ग्रह हैं वहाँ पे अवेकन्ड सोल्स रहती हैं, वहाँ पे एक एक बंदा अवेकन्ड है, लेकिन धरती पे अभी सारे इंसान जो है अवेकन नहीं है, कलयुग का टाइम है। तो कुछ जैसे वॉलंटियर हम चूज़ करते हैं सोशल एक्टिविटीज़ के लिए, ऐसे ही भगवान ने जब आज किया कि कौन धरती पे जाएगा दूसरों को अवेक करने के लिए और मुश्किल वक्त में अर्थ की वाइब्रेशन को रेज करने के लिए, तो उस वक्त हम सब twin souls ने खुद आगे आकर वॉलंटियर की तौर पर जो है एक्सेप्ट किया था कि हम धरती पे जन्म लेंगे और हम जो है इस बर्डन से गुजरेंगे, हम इस पेन से गुजरेंगे, हम क्योंकि पेन भी हम खुद लिखवा के लाए थे अपनी लाइफ के लिए, ताकि हम अवेक हो सके यहाँ आकर। और यहाँ आके हमारा मिशन क्या है, यहाँ पे हम आखिर किस लिए आए हैं। तो आ, आप जो twin souls हैं, आपको ये बहुत बार लगता होगा कि आप दुनिया में घुल मिल के भी कभी-कभी ऐसा फेज होता है जब आप दुनिया के साथ घुल मिल नहीं पाते, क्योंकि there is some sort of a difference, क्योंकि आप में जो इंटेलिजेंस का लेवल है एज कंपेयर टू अदर्स वो थोड़ा ज़्यादा होगा। आप काफ़ी you know आपको बचपन से ही विश्वास होता है that there is a other forces in this world, right. यहाँ पे भगवान में बिलीव होगा या मिरेकल्स में बिलीव होगा या फेरी टेल्स की स्टोरीज में बिलीव होगा, क्योंकि आपकी सोल जानती है कि beyond this earth there is a something, some unnatural power, God almighty, कुछ तो है, राइट। तो इस तरह का बिलीव जो है वो बचपन से सेट आउट होता है। और अब जैसे आप देख रहे हैं अर्थ की वाइब्रेशन कितनी गिर गई है, because human beings ने कितना कुछ जो है प्लास्टिक की इन्वेंशन की है, क्या कुछ किया जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो अर्थ की वाइब्रेशन है, इन्वायरमेंट जो है वो पोल्यूटेड हो गया है, कितनी ज़्यादा जो वाइब्रेशन है अर्थ की गिर गई है। अब जो twin souls हैं वो क्यों पैदा हुई हैं? वो इसलिए पैदा हुई हैं क्योंकि आने वाले टाइम में यहाँ पे अभी तो कोरोना ही फैला है, लेकिन आने वाले टाइम में यहाँ अर्थक्वेक्स आ सकते हैं, because जो है धरती इतना बोझ नहीं सहन कर पा रही, जो बुराई कलयुग की वजह से इंसान जो बुराई में लिप्त हो गया है, धरती उतना बोझ नहीं उठा पा रही इंसानों का। तो हम जो इतनी सारी ट्विन twin souls ने जन्म लिया है वो आखिर क्यों लिया है? ताकि यही तो टाइम है, इसी टाइम पे हमें अवेकन होना था, इसी टाइम पे हमें दुख मिलना था। वो हम खुद कहकर लिखवा कर लाए हैं कि सेपरेटेड जोन आएगा तो हम दुखी होंगे, तो हमारी अवेकनिंग होगी, और जब अवेकनिंग होगी तो हम मेडिटेशन करेंगे, हमारी कुंडलिनी जागृत होगी, कुंडलिनी जागृत होगी तो हम जब मेडिटेशन करेंगे तो हमारे अंदर से वाइब्रेशंस निकलेंगी। वो वाइब्रेशंस जो हैं फिफ्टी परसेंट जो अर्थ है वो ऑटोमेटिकली एब्जॉर्ब करती है, जिससे कि जैसे ही जो यूनिवर्स के थ्रू से जो लाइट हमारी बॉडी में हम मीडियम बनते हैं, वो जो लाइट, वो जो कॉस्मिक एनर्जी है हमारी बॉडी से ट्रेवल करती हुई धरती को मिलती है। जब वो एनर्जी भगवान की यूनिवर्स की कॉस्मिक एनर्जी हमारी बॉडी से ट्रेवल होते हुए, क्योंकि हम मीडियम हैं राइट, यूनिवर्स की उस कॉस्मिक एनर्जी और धरती के बीच में, तो जब हम मेडिटेशन करते हैं वो एनर्जी हमारी बॉडी से पास आउट होते हुए हमारे जो फुट के चक्रा हैं उससे जो है धरती को रिसीव होती है, जिससे जो अर्थ की वाइब्रेशन है वो रेज होती है। तो हमारा काम यहाँ पे सिर्फ लव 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 बोल के उसमें खोए रहने का काम नहीं है। हमारा काम है अवेकन्ड होकर मेडिटेशन जितना ज़्यादा हो सके वो करने का है, ताकि उस पर आगे चलकर जो है इस अर्थ की वाइब्रेशन हाई हो। अब आगे जाके ना जाने कितने अर्थ की क्या कुछ यहाँ पे नेचुरल कैलेमिटीज हैं जो भी हैं देखने को मिलेंगे, क्योंकि अर्थ की वाइब्रेशन गिरा दी है। तो जितनी ज़्यादा सोल्स अवेकन्ड होंगी और जितना ज़्यादा मेडिटेशन करेंगी उतनी धरती की जो बर्बादी है होने से बच जाएगी, जीव जंतुओं की बर्बादी होने से बच जाएगी। इसीलिए हमने जो है जन्म लिया है ताकि हम अर्थ की इस टाइम पे अर्थ की वाइब्रेशन को फिर से रेज कर सकें, और यही हमारा मेन मिशन है, सोल की, सोल का मिशन है। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम अब मेडिटेशन करके वो जो कॉस्मिक एनर्जी है ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन में बैठें और धरती को जो है प्रोवाइड करें और उसकी जो वाइब्रेशन है हाई करें, और ख़ुद भी जो अर्थ अर्थ की स्टेबिलिटी है राइट, वो खुद भी ग्रैब करें। तो ये वो टाइम है जब हमें अर्थ की वाइब्रेशन बढ़ानी है। हम सब twin souls की कंधों पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हमें अर्थ की वाइब्रेशन को बढ़ाना है, ताकि कल को कम से कम बर्बादी हो यहाँ पे अर्थ की जो भी जितने भी जीव जंतु हैं हर एक चीज़ की। तो इसलिए जो है बेसिकली हम लोगों को इस जर्नी में डाला जाता है। तो ये छोटी सी वीडियो, छोटी सी इंफॉर्मेशन थी कि ताकि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से aware रहें कि आपका यहाँ आने का रियल मकसद आखिर क्या है। और alien DNA भी कहा जाता है। जब आप कॉस्मिक एनर्जी के साथ अटैच करते हैं तो आपके डीएनए में चेंज आता है, आपके सोचने का पैटर्न चेंज होता है, आपका सब कुछ, हर एक चीज़, बल्कि अंदर आपके बहुत चेंजेस आते हैं। आप जो पहले बचपन से जैसे थे आप वो रहते ही नहीं हैं, तो उसे डीएनए एलियन भी, alien DNA भी बोला जाता है, क्योंकि आप उस जब कॉस्मिक एनर्जी को ग्रैब करते हैं तो आपके डीएनए में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, असेंशन होती है। असेंशन पे पूरी वीडियो बनाऊंगी मैं, कैसे कैसे ये असेंशन का जो पूरा पीरियड है वो आगे जो है कैसे प्रोसीड करता है राइट और साथ ही साथ मैं असेंशन का तो बनाऊँगी, साथ में ये भी बताना चाहूँगी जितनी भी twin souls होती हैं, उनकी कुंडलिनी अवेकन होती हैं, उन्हें वाइब्रेशंस फील होती हैं बॉडी में, वो जागरूक होती हैं अवेकनिंग की कॉल होती है और उसी से जब आपकी बॉडी जो है वाइब्रेशंस को अपनी बॉडी से जो निकालती है राइट पहले रिसीव करती है यूनिवर्स से क्राउन चक्र के थ्रू एंड then उसको धरती में जो है फैलाती है और इस तरह से जो है ये सारा प्रोसीजर चलता रहता है। ओके फ्रेंड्स ये छोटी सी इंफॉर्मेशनल वीडियो थी। Okay friends bye bye okay friends मैं आपके साथ एक चीज़ और शेयर करना चाहूँगी। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस जितनी भी twin souls होती हैं, काफ़ी इंट्यूशनल होती हैं और ड्रीम्स के थ्रू टाइम टू टाइम उनको जो है यूनिवर्स के थ्रू कुछ मैसेजेस डिलीवर होते रहते हैं कि आने वाले टाइम में क्या होना चाहिए। बचपन से ऐसे तो जो twin souls होती हैं स्पेशली जो डिवाइन फेमिनाइंस होती हैं, उनको बचपन से ही जो है आगे क्या होने वाला है उस चीज़ का आभास होने लगता है। For example in my case जब मेरे घर में मेरे दादा दादी आने वाले होते थे तो मुझे पहले ही उनका ड्रीम आने लग, आ जाता था और तब मुझे नेक्स्ट डे ही कॉल पे पता लगता था कि दादा दादी आ रही हैं। तो इस तरह से जो है जब भी उन्होंने आना होता था मुझे पहले ही जो है पता लग जाता था। जब भी कोई रिलेटिव बीमार है, जब मेरा कोई क्लोज सिबलिंग अगर बीमार है तो वो पहले ही तकलीफ़ में दिख जाता है मुझे क्या कहते हैं ड्रीम्स में। और जो आपने उत्तराखंड वाला जो सीन देखा था कि वहाँ पे कितनी बाढ़ आई थी, कितना नुकसान हुआ था, मतलब मैंने कभी उत्तराखंड नाम सुना नहीं होगा, ना ही मुझे मेरे को मतलब कि वहाँ का कुछ पता था, ना ही मैंने वो जो शिव शंकर भगवान जी की जो वो नदी में वहाँ पे जो मूर्ति थी वो जो डूबती हुई बाद में न्यूज़पेपर में फ़ोटो आई थी वो मैंने बाद में देखी थी। वो मूर्ति मैंने ज़िंदगी में कभी उस तरह की पिक नहीं देखी थी। लेकिन जब मेरा ड्रीम था, ठीक है, रात को मैं ड्रीम देख रही हूँ, वो सेम मूर्ति दिखी है और पानी ही पानी दिखा है। तो वो मूर्ति और पानी इतना जो दिखा है, ठीक है, तो मुझे लगा सिंपल ड्रीम था। क्योंकि पहले जब हम अपनी इंट्यूशन को नहीं सुनते हैं, बचपन से हमें आदत पड़ी होती है कि हमने अपने दिमाग से ही सोचना है, हम अपनी इंट्यूशन को इतनी तवज्जो नहीं देते हैं, तो उस टाइम मैं भी ऐसा ही करती थी कि मैंने सोचा ठीक है नॉर्मल ड्रीम था, बट जैसे ही मैंने न्यूज़पेपर उठाया उसके फ्रंट पेज पे मतलब जो मैंने ड्रीम में जो मूर्ति शिवशंकर भगवान की देखी थी और जैसे वो पानी में मतलब इतना बाढ़ ही बाढ़ थी, पानी ही पानी था, वो सेम चीज़ मतलब I am so shocked in the next morning कि जो मुझे सपना आया है वो कैसे रियलिटी में बदल गया है। तो इसी तरीके से मुझे टाइम टू टाइम ना आफ्टर सिक्स मंथ्स जो है मुझे एक बार ऐसा सपना ज़रूर आता है कि काफ़ी पानी ही पानी हो गया है पूरे हर जगह और जो है बाढ़ आ गई होती है और उसमें बड़ी मुश्किल से मैं जो है बच रही हूँ। तो ये टाइम टू टाइम मुझे ये ड्रीम आता रहता है। तो बट पहले मैं भी Just on a simple note अपना दिमाग का कि तो सपना है, आ गया, ओके ठीक है, जाने दो। लेकिन थोड़े दिन पहले मैंने एक और जगह से चैनलिंग सुनी थी किसी और साइकिक रीडर की and she is also explaining the same thing. Then मेरा दिमाग घूमा कि ये भगवान का संकेत है, आने वाले टाइम में जो है अर्थक्वेक्स आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा पानी ही पानी जो ये मुझे नज़र आता है टाइम टू टाइम, तो ये सब जो है ऐसी नेचुरल कैलेमिटीज़ हो सकती हैं। मैं आपको डराने की कोशिश नहीं कर रही हूँ, जस्ट एक सिंपल जो भी इंफॉर्मेशन हमें ग्रैब होती है सपने के थ्रू वो शेयर कर रही हूँ। तो उसके लिए ही जो है हमें मेडिटेशन करना चाहिए, अर्थ को अपनी वाइब्रेशन देनी चाहिए ताकि इन चीज़ों से जो है कम नुकसान हो, राइट। तो बस मैं यही कहूँगी कि टाइम टू टाइम ये वाली ड्रीम सिर्फ मुझे ही नहीं दूसरे साइकिक रीडर्स को भी हो रही है, तो इसका ज़रूर कोई मतलब है। तो हम सबको aware रहना चाहिए और ये टाइम है भगवान का नाम लेने का और ज़्यादा से ज़्यादा धरती की वाइब्रेशन को बढ़ाने का। Okay friends, thank you.